तो दोस्तों मेरे पास ये देख सकते हैं glamour bike है, इसका oil filter change कर रहे हैं। अगर आपके पास oil filter वाला bike हो तो आप भी oil filter हमेशा सर्विस में change करवाइए। अगर नई गाड़ी है आपकी तो दस हज़ार किलोमीटर change करवाइए। अगर पुरानी गाड़ी है तो हर सर्विस में, हर दो हज़ार किलोमीटर सर्विस में change करवाइए। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये मेरे पास oil filter है, इसको आज मैं नया इंस्टॉल कर रहा हूँ। इसमें मैंने इसका पुराना वाला निकाल दिया है, बहुत काला हो गया था। तो ये glamour bike है दोस्तों, ग्लैमर में भी होता है oil filter, जो न्यू आ रहे बी एस सिक्स उनमें होता है। तो देख सकते हैं ऐसे अगर क्लीन करके आप साफ करके मतलब इसको लगाओगे तो आपका जो हम इंजन oil है एकदम नया जैसे निकलेगा। जैसे अभी आप सर्विस करके निकलोगे, नेक्स्ट टाइम सर्विस करोगे तो जैसे oil डालोगे वैसे निकलेगा। Oil filter मेन होता है दोस्तों। यहाँ पे oil filter क्या काम करता है कि हमारे जितने भी डस्ट पार्टिकल होते हैं वो सारा इस इस oil filter में आ जाता है। तो यहाँ देख सकते हैं मैंने इसको बिल्कुल क्लीन कर लिया है और ये कुछ यहाँ पे देख सकते हैं, इसको भी थोड़ा सा क्लीन कर लेता हूँ मैं। तो दोस्तों अगर bike है आपके पास तो oil filter ज़रूर change करवाइए। अगर oil filter वाला जैसे पलटीना वगैरह हो, डिस्कवर वगैरह इनमें होता है oil filter. तो यहाँ से देख सकते हैं यहाँ से oil आता है हमारा, ठीक है, यहाँ से और यहाँ से हमारा जो भी oil डस्ट पार्टिकल वगैरह होता है वो सब कुछ यहाँ से आता है। तो इसको दोनों को क्लीन करके अच्छे से क्लीन कीजिएगा। पेट्रोल, अगर पेट्रोल हो आपके पास तो पेट्रोल से क्लीन क्लीन कर लीजिए, बाकी आप कोई डीजल वगैरह से भी क्लीन कर सकते हो। तो ये देख सकते हैं नया oil filter मैं इसमें इंस्टॉल कर रहा हूँ। तो स्प्रिंग जो होता है दोस्तों ये होता है सामने की तरफ, ये सामने की तरफ रहेगा और जो रबड़ होता है हमारा, ये रबड़ वाला पार्टिकल ये हमारा पीछे रहेगा सामने। तो स्प्रिंग हमने डाल दिया अंदर और जो हमारा रबड़ है उसको डाल दिया हमने आगे की साइड। तो ये देख सकते हैं ये ऐसे काम करता है जब हम गाड़ी वगैरह स्टार्ट वगैरह रहती है तो ये अंदर बाहर होती रहती है। अंदर बाहर इसलिए होती है ताकि oil filter एक, oil एक जगह जमा ना रहे। तो ये देख सकते हैं इसको इसको भी हम क्लीन कर लेंगे अच्छे से। ये कुछ इसका ढक्कन है, ठीक है, oil filter का, इसको भी क्लीन कर लीजिए। और जो रबड़ होता है दोस्तों हमारा, इसको अच्छे से आप चेक करके इसको लगाइए, नहीं तो अगर थोड़ा सा भी कटा वटा हो तो इसको वापस आप नया change कर दीजिए। अगर ना कटा हो तो इसमें थोड़ा सा oil लगा के या बॉन्ड लगा के वो भी लगा के कर सकते हो। बाकी ऐसा कोई इशू नहीं है कि मैं मतलब change करना ही होगा, ठीक है। अगर मतलब ज़्यादा टूट टूट चुका हो तो change करवाइए, नहीं तो oil आपका फिर लीकेज करेगा और फिर इससे oil भी कम होगा और माइलेज माइलेज में भी फ़र्क आएगा और इंजन में भी दिक्कत देगा आपके। तो मैंने इसको क्लीन कर लिया अभी, तो देख सकते हैं कैसे चमक रहा है ये। अब इसको लगाएंगे ऐसे, जो हमारा ये वाला पार्ट है ये जाएगा नीचे और ये जाएगा ऊपर, इसको ऐसे, ये जो हमारा बीच में देख सकते हैं ये जाएगा इस रबड़ में और ऐसे लगा देंगे इसको। तो ऐसे लगा दिया मैंने इसमें। अब इसके तीन बोल्ट होंगे वो लगाना पड़ेगा हमें और हो जाएगा हमारा oil filter change. तो देख सकते हैं मैंने ये लगा दिया है, उसको टाइट कर लेंगे अच्छे से। और उसके बाद इंजन oil का नट लगा के, जो ड्रेन वाला नट होता है वो लगा के और इस, उसमें oil डाल के और आप इसको फिर चला सकते हो। बाकी दोस्तों मैं तो यही कहूँगा कि हर सर्विस में इसको change करवाइए। अगर पुरानी गाड़ी है आपके पास तो, अगर नई गाड़ी आप लाते हो तो दस हज़ार, दस हज़ार, आठ हज़ार इतना बहुत है।
बाकी तो कोई दिक्कत नहीं। तो एक रिक्वेस्ट है दोस्तों आप, आपसे कि मेरे वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि सब्सक्राइब की मेरे को बहुत ज़्यादा ज़रूरत है अभी। और अपने दोस्तों को शेयर कर दीजिएगा। सो थैंक यू दोस्तों वीडियो को पूरा देखने के लिए।